तो यार सीक्रेट इन्वेजन और दी फ्लैश में कनेक्शन से लेकर सुपरमैन की कास्टिंग, ऐसे कई सारे अमेजिंग अपडेट्स हैं आज के nerd news में। तो एज ऑलवेज कुछ मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। चलो सबसे पहले बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात कर लेते हैं। तो अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तक Guardians of the Galaxy volume 3 का total world wide box office collection हो चुका है 835 मिलियन डॉलर। वहीं अक्रॉस the Spider-Verse का total world wide box office collection हो चुका है 580 million dollars and the Flash का total world wide box office collection हो चुका है 220 मिलियन डॉलर्स, जो कि सही में बहुत बुरा है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग दी फ्लैश के इतने बुरे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के चलते वार्नर ब्रदर्स को टोटल 200 मिलियन डॉलर्स का लॉस होने वाला है। और जहां एक तरफ ये मूवी लॉस में चल ही रही थी, थिएटर में कोई ये मूवी देखने जा ही नहीं रहा है, वहीं कुछ दिन पहले ही पूरी की पूरी मूवी ट्विटर पे किसी ने अपलोड कर दी थी और वहां ये मूवी फ्री में अवेलेबल रही पूरे 8-9 घंटे के लिए। लेकिन यहीं पर दी फ्लैश का और सीक्रेट इन्वेजन का एक कनेक्शन निकल कर आया है जो कि ऑडियंस ने नोटिस किया है, और ये कनेक्शन है लोकेशन बेस्ड। तो सीक्रेट इन्वेजन के एपिसोड 2 में जो लंदन के सेनेट का घर दिखाया गया था, लोकेशन दिखाई गई थी, जो बिल्डिंग दिखाया गया था, सेम उसी लोकेशन को फ्लैश की मूवी में सेंट्रल सिटी का रिसर्च सेंटर दिखाया गया है। तो हाँ, ये एक अच्छा कनेक्शन था। वैसे सीक्रेट इन्वेजन का व्यूअरशिप के डिटेल्स आ चुके हैं और इसके फर्स्ट एपिसोड को पहले 5 दिन में 994,000 लोगों ने देखा, जो कि डिज्नी प्लस के रिसेंट शोज में सेकंड लोएस्ट है। 7,75,000 व्यूअरशिप के साथ मिस मार्वल सबसे ज्यादा बॉटम पर है और 1.5 मिलियन के साथ she Hulk secret invasion के ऊपर है। तो हाँ यार, यही होता है जब आप बीच में बेकार शोज लाते हो तो अच्छे शोज को भी कोई नहीं देखता है। इस पे आपके क्या थॉट्स हैं कॉमेंट में जरूर बताना। अब आगे बढ़ते हैं इस वीक के सबसे बड़े अपडेट पे, सुपरमैन लेगेसी के कास्टिंग पे। तो हाँ यार, हम लोगों को नया सुपरमैन मिल चुका है। जेम्स गन ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया कि सुपरमैन लेगेसी में नए सुपरमैन बनेंगे डेविड कॉरेंसवेट और लुइस का कैरेक्टर प्ले करेंगी रेचल ब्रॉसनहन। और इस कास्टिंग के बाद कई सारे फैंस के कई सारे ओपिनियन हैं, जहां मेजॉरिटी ऑडियंस तो डेविड कॉरेंसवेट को हेनरी कैविल का यंगर वर्जन कह रहे हैं, मेजॉरिटी उनके लुक को अप्रिशिएट कर रहे हैं, इनको उतना हिट नहीं मिल रहा है जितना रॉबर्ट पैटिंसन को उनके बैटमैन की कास्टिंग के टाइम मिला था। लेकिन अब फैंस ये भी मानते हैं कि हाँ, हेनरी कैविल को वो लोग मिस करेंगे और हर जनरेशन की तरह उनके लिए हेनरी कैविल का जो पोर्ट्रेयल था सुपरमैन का वो बेस्ट रहेगा। But let's see David Corenswet Superman के कैरेक्टर के साथ जस्टिस कर पाते हैं या नहीं। पर हाँ, कई फैंस ने डेविड कॉरेंसवेट का मजाक उड़ाना भी स्टार्ट कर दिया था, जो कि एक्सपेक्टेड भी था। कई लोग बोल रहे थे कि सुपरमैन की बॉडी इतनी अच्छी है और डेविड कॉरेंसवेट बहुत ज्यादा स्लिम है। और इसी पे एक और हंगामा स्टार्ट हो गया जहां हेनरी कैविल की फर्स्ट फोटो सब शेयर करने लगे जब उनकी सुपरमैन की कास्टिंग हुई थी। तो हाँ, फैंस का बोलना है कि हेनरी कैविल के जैसे ही डेविड कॉरेंसवेट तो बॉडी बना ही लेंगे। इस पे आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट में जरूर बताना। वैसे सुपरमैन लेगेसी की टीम में जेम्स गन ने ऑफिशियली कुछ क्रू मेंबर्स को भी ऐड कर लिया है, जो कि उनके साथ ऑलरेडी गार्डियंस की फ्रेंचाइज में काम कर चुके हैं। इस टीम में गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी की production designer, costume designers, VFX supervisor and even cinematographer भी हैं। तो हाँ, जो टीम वहां काम की थी वही सुपरमैन लेगेसी में भी काम करने वाले हैं। फिर हाँ, इसी के लिए कई लोग नए डीसी के लिए लेक्स लूथर के कैरेक्टर को कास्ट भी करने लगे और कई फैंस डिमांड करने लगे कि वॉल्टर वाइट के जो एक्टर थे ब्रायन क्रैंस्टन, उनको डीसी के यूनिवर्स में लेक्स लूथर का कैरेक्टर प्ले करना चाहिए, जिसपे उन्होंने खुद रिएक्ट किया। उन्होंने बोला कि फैंस लेजी हो चुके हैं, उनको टकला एक्टर दिखा नहीं कि उन्होंने लेक्स लूथर बना दिया। ऐसा होता तो भाई मैं भी एक एक्टर को जानता हूं जो किसी भी कैरेक्टर को प्ले कर सकता है। अगर आप नाम गेस कर लिए हो तो कमेंट में जरूर बताना। वैसे रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग लेक्स लूथर के कैरेक्टर के लिए दो नाम फाइनलाइज हुआ है, जहां बिल स्कार्सगार्ड और उनके भाई अलेक्जेंडर स्कार्सगार्ड को कंसीडर किया जा रहा है इस मेजर रोल के लिए। तो हाँ, एक्टिंग वाइज इन दोनों की ही एक्टिंग कमाल की है। देखते हैं कि ये रोल आखिर मिलता किसको है। वहीं पर जेम्स गन से पूछा गया कि भाई सुपरमैन की कास्टिंग तो हो गई, अब नए बैटमैन का क्या, जिसपे उन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि भाई बैटमैन की कास्टिंग अभी माइल्स माइल्स अवे है, मतलब अभी बहुत टाइम है कि बैटमैन की कास्टिंग की जाएगी। उनका अभी के लिए सबसे पहला फोकस सुपरमैन लेगेसी ही है। चलो अब आगे बढ़ते हैं हम सबके फेवरेट सेक्शन कुछ छोटे मगर मेजर अपडेट्स पे, जहां सबसे पहले तो नेटफ्लिक्स सैंडमैन का सीजन वन आपने देखा है तो आपके लिए खुशखबरी है क्योंकि सीजन टू की फिल्मिंग स्टार्ट हो चुकी है और इसके सेट से ये कुछ फोटोज भी निकल कर आए हैं। यहीं पर डेयरडेविल बॉर्न अगेन जो डिज्नी के अंदर बन रही है उसको लेकर ओरिजिनल सीरीज के स्टंटमैन ने कॉमेंट किया है। मतलब जिस स्टंटमैन ने नेटफ्लिक्स पे काम किया था उन्होंने बोला कि भाई डिज्नी वाले मेजर मिस्टेक कर रहे हैं ओरिजिनल स्टंट टीम को डिज्नी प्लस की सीरीज में ना लेकर, क्योंकि ओरिजिनल जो सीरीज थी उसका एक्शन टॉप नॉच था और ऑडियंस उसी को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करती है। तो हाँ, इस पे आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट में जरूर बताना। फिर आज जोनाथन मेजर्स का जो कंट्रोवर्सी वाला केस है वो बढ़ती ही जा रहा है। रिसेंट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग 10 से 12 नए सोर्सेज ने कंफर्म किया है कि हाँ, जोनाथन मेजर्स अपने पार्टनर्स के साथ मार कुटाई करते रहते हैं, वो रिलेशनशिप में अब्यूजिव रहते हैं। लेकिन हाँ, ये सब बातें अभी कोर्ट में है तो ऑब्वियसली मैं कोई स्टेटमेंट तो दे नहीं सकता, मैं अपना ओपिनियन दे नहीं सकता, जो डिसाइड करना है कोर्ट में हो ही जाएगा। यहीं पर डायरेक्टर जेम्स मैनगोल्ड ने लोगन की स्पिन ऑफ मूवी X23 पे रिएक्ट करते हुए ऑफिशियली कंफर्म कर दिया कि हाँ, वो मूवी बनने वाली थी, मतलब X23 के कैरेक्टर पे एक फोकस्ड स्पिन ऑफ मूवी बनने ही वाली थी, लेकिन उसको कैंसिल कर दिया गया डिज्नी और फॉक्स के मर्जर के चलते। पर हाँ, उन्होंने कंफर्म कर दिया कि उन्होंने स्टोरी पे काम करना तो स्टार्ट नहीं किया था, लेकिन हाँ, उनके दिमाग में एक आइडिया जरूर था। फिर हाँ, अगर आप सुपरमैन एंड लुइस की सीरीज देखते हो तो इसका सीजन थ्री इसी मंथ 28 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा स्ट्रीम होना। और हाँ, इसके सीजन फोर को भी ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है और इसका सीजन फोर रिलीज होगा नेक्स्ट ईयर। मंथ अभी कौन सा होगा ये कंफर्म नहीं किया गया। Then अब वार्नर ब्रदर्स की तरफ से ऐसी खबर आई है कि सुपर गर्ल का जो कैरेक्टर है उसकी एक अलग डेडिकेटेड मूवी बनने वाली थी द फ्लैश मूवी के बाद, पर इसको बहुत ही पहले ऑलरेडी कैंसिल कर दिया गया है। Then अगर आपको The Batman का सिनेमेटोग्राफी पसंद आया था तो आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि The Batman के सीक्वल में ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है कि इसके original cinematographer Greig Fraser part two के लिए रिटर्न कर रहे हैं। यहीं पर Aquaman and the Lost Kingdom के लिए जेम्स वान ने कमेंट किया है कि ये जो मूवी होने वाली है वो काफी हद तक स्टैंड अलोन मूवी रहेगी, जिसका फर्दर डीसी यूनिवर्स से उतना कनेक्शन नहीं होने वाला। Then अगर आप गॉथम नाइट्स की सीरीज देख रहे हो तो उसमें मिशा कॉलिंस के टू फेस के कैरेक्टर को रिवील कर दिया गया है, उनका लुक आप स्क्रीन पे देख ही रहे हो। Then James Gunn से पूछा गया कि उनकी दी सुसाइड स्क्वाड का सीक्वल कब तक आएगा, जिसपे उन्होंने कंफर्म किया है कि अभी तो सुपरमैन लेगेसी पे वो काम कर रहे हैं, जिसके बाद वो मूव करेंगे पीस मेकर के सीजन टू पे और सुसाइड स्क्वाड पे उनके अभी तक कोई भी प्लान्स नहीं है। इस पे अभी प्री प्रोडक्शन का काम भी नहीं चल रहा है। तो हाँ, फैंस को the suicide squad के सीक्वल के लिए बहुत ज्यादा वेट करना पड़ेगा। Then ये पर Captain America Brave New World के सिनेमेटोग्राफर ने ऑफिशियली कंफर्म किया है कि इसकी फिल्मिंग कंप्लीट हो चुकी है और वहीं पर दूसरी तरफ Deadpool 3 की भी फिल्मिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। तो ये थे छोटे मगर मेजर अपडेट्स। अब आगे बढ़ते हैं स्पाइडरमैन से रिलेटेड सारे अपडेट्स पे, जहां सबसे पहले तो अक्रॉस the Spider-Verse में हमें जो प्रॉलर का कैरेक्टर दिखा था एंडिंग में, उसके कई सारे अल्टरनेट लुक रिवील किए गए हैं। इसी के साथ प्ले स्टेशन का जो स्पाइडरमैन 2 का गेम आ रहा है उसमें भी माइल्स मोरालेस के कई सारे अल्टरनेट सूट होने वाले हैं, उनके भी लुक रिवील कर दिए गए हैं। Then यहीं पर सबसे मेजर रहा कि जो क्रेवन द हंटर की मूवी आ रही है उसका सिनोप्सिस रिलीज किया गया और इसमें क्लियरली मेंशन किया गया है स्पाइडरमैन को। अब आपने अगर मेरा ब्रेकडाउन देखा होगा तो आप जानते होंगे कि यहाँ कौन सा स्पाइडरमैन रिटर्न आ सकता है। तो हाँ, अगर ये रिटर्न हुआ तो आपकी क्या फीलिंग होगी कमेंट में जरूर बताना। एंड इन the end सबसे मेजर रहा कि वेनम 3 की फिल्मिंग स्टार्ट हो चुकी है और इसके सेट से कुछ फोटोज आए हैं जिसमें आप क्लियरली देख सकते हो टॉम हार्डी को सेम उसी टी शर्ट में जिसमें वो स्पाइडरमैन नो वे होम के एंडिंग में थे। तो हाँ, वेनम 3 एग्जैक्टली वहीं से स्टार्ट होगी जहां स्पाइडरमैन नो वे होम की एंडिंग हुई थी। तो हाँ, इससे फैंस थोड़ा ज्यादा एक्साइटेड हो गए हैं। तो यार ये थी इस वीक के अपडेट्स। होप सो कि आप पूरी तरह से अपडेटेड हो गए होंगे। इफ हाँ तो वीडियो लाइक एंड शेयर करना। और यार मैं ये nerd news पिछले 5-6 सालों से बना रहा हूँ, लेकिन तुम में से 50% लोग बस ये वीडियो देखते हो, सब्सक्राइब नहीं करते। तो यार अपना तगड़ा सपोर्ट दिखाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। भाई सब्सक्राइब करने से आपका कुछ नहीं जाता है, लेकिन मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिल जाता है। डॉक्टर डूम ने कैसे सारे अवेंजर्स को मार डाला ये जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें, और सीक्रेट इन्वेजन एपिसोड 2 के हिडन डिटेल्स को जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi be nerd.